नमस्कार, एस्ट्रो इनसाइट्स विद ऋचा में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं ऋचा शुक्ला। मित्रों, आज बात होगी, मैं आप लोगों को नीच और उच्च के ग्रहों के कुछ सूत्र दूंगी, क्योंकि आप लोगों को उच्च के ग्रह और नीच के ग्रह में बहुत डाउट्स रहते हैं। तो आज का मेरा वीडियो होगा जिसमें मैं आपको कुछ ऐसे सूत्र दूंगी जिससे आप अपनी कुंडली में नीच के ग्रह और उच्च के ग्रहों को अच्छी तरह समझ पाएंगे। तो ये बहुत लंबा वीडियो नहीं होगा, कुछ जो सूत्र अभी मेरे दिमाग में होंगे वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी, लेकिन ये एक लर्निंग के हिसाब से अच्छा वीडियो होगा आपके लिए। और उच्च और नीच के ग्रहों के विषय में आपके डाउट्स आज खत्म हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करूं अपना वीडियो। उससे पहले आज आपके लिए एक महत्वपूर्ण सूचना, अगर आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए नंबर पर संपर्क करें। जल्द ही जुलाई के महीने में महाज्योतिष कोर्स और नक्षत्रों पर एक कोर्स, नक्षत्र ज्ञान कोर्स प्रारंभ हो रहा है। महाज्योतिष कोर्स में 20 क्लासेस हैं जो कि एक कंप्लीट कोर्स है, जिसमें अगर आप ये सीखते हैं तो इससे आप ज्योतिष की एबीसीडी से लेकर प्रिडिक्शन तक मैं आपको ले जाऊंगी। और नक्षत्र ज्ञान जो है ये 5 क्लासेस का एक शॉर्ट कोर्स है, लेकिन ये कोर्स आपके लिए इसीलिए आवश्यक होता है कि आप महाज्योतिष कोर्स अगर करते हैं तो उसमें आप सब कुछ सीखते हैं, लेकिन जो ग्रहों का कोर होता है यानी ग्रहों का जो आंतरिक स्वभाव है वो नक्षत्रों पर निर्धारित है। अगर आप वो नहीं समझते हैं, नक्षत्र नहीं समझते हैं, तो फिर ज्योतिष पूर्ण नहीं होती। तो ये एक छोटा सा कोर्स भी है 5 क्लासेस का, अगर आप करेंगे तो आपका ज्योतिष ज्ञान कंप्लीट होगा। करना चाहें तो स्क्रीन पर दिए नंबर पर संपर्क करें। हमारे स्टाफ भावना जो है वो आपको सारा डिटेल दे देंगी। धन्यवाद। अब आती हूँ आज के काम पर, आज के वीडियो पर। देखिए, हम लोगों ने एक अपनी धारणा बना ली है कि कुंडली में अगर उच्च के ग्रह हैं तो मैं सीधे राजा बनूंगा, और अगर मेरे कुंडली में ग्रह नीच के हो गए तो बस मेरी जिंदगी खराब हो गई। ये आपकी और हमारी अंडरस्टैंडिंग है, या जितना भी ज्योतिष आप इधर उधर से सुनते हैं उससे आपकी ये धारणा अवश्य बन गई है। लेकिन महर्षि पाराशर की इससे विपरीत धारणा थी, और भी ज्योतिष के बड़े ज्ञानियों की के एन राव साहब, बीबी रमन साहब, इन सब की धारणा भी इससे कुछ अलग रही है। मेरा सौभाग्य है कि मैंने ज्योतिष के काफ़ी बड़े गुरुओं से ज्योतिष को सीखा है और उनसे ज्योतिष की चर्चा हुई है। तो मेरा मेरा मानना है कि मैंने ज्योतिष को बहुत मतलब बैलेंस्ड तरीके से समझा है। तो अब उच्च और नीच के ग्रहों पर आ जाते हैं। देखिए, सबसे पहला सूत्र, अगर आपकी कुंडली में कोई ग्रह उच्च का है और वो नवांश में जाकर नीच का हो जाता है तो वो ग्रह एक खराब ग्रह बन जाता है। उस ग्रह की दशा महादशा आपको काफी परेशानी के रिजल्ट्स या खराब रिजल्ट्स देने में सक्षम होती है। अगर आपकी कुंडली का कोई भी उच्च का ग्रह, आप तो देखेंगे ये मेरी कुंडली में उच्च का है, लेकिन इसके कोई अच्छे फल तो आ ही नहीं रहे। चेक आउट द नवांश। अगर वो ग्रह नीच का हो गया होगा तो उसके अच्छे की जगह विपरीत परिणाम अवश्य आएंगे। ये आप 150 पत्रिकाओं में चेक कीजिए। ज्योतिष जो है ना, मैं सदैव कहती हूँ शोध का विषय है। मैंने किया है तभी कह रही हूं। वहीं पर अगर आपकी पत्रिका में कोई ग्रह नीच का है लग्न पत्रिका में, और वो नवांश में उच्च का हो जाता है, तो वो ग्रह अपने अच्छे परिणाम अवश्य देगा, अपने अच्छे परिणाम अवश्य देगा, पर शुरुआत में आपको परेशानियां झेलनी होंगी। जैसे कि किसी का लग्न लॉर्ड नीच का हो, वृश्चिक लग्न हो, मंगल नवम भाव में नीच के होकर बैठ जाएं, लग्न लॉर्ड नीच का हो गया, पर अगर ये लग्न लॉर्ड यानी कि मंगल नवांश में उच्च के हो जाएं तो ये व्यक्ति या ये बच्चा जिसकी कुंडली होगी वो शुरुआत में बहुत ढीला होगा, मतलब एम्बिशन भी उसके पास नहीं होगी, वो लगेगा ये थोड़ा ढीला बच्चा है, कभी चोट चपेट भी उसके लगती रहेगी। लेकिन जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ेगी, मतलब 25-30 साल, जैसे जैसे लग्न का मतलब होता है जैसे जैसे आप बढ़ते हैं, तो जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ेगी ये ग्रह अपने अच्छे परिणाम देगा, यानी कि ये बच्चा या ये व्यक्ति अपने जीवन में कुछ बड़ा कर सकता है, क्योंकि लग्न लॉर्ड नीच का था लेकिन उसको नीच भंग प्राप्त हो गया और वो उच्च का हो गया। मैं अभी यहाँ पर आज नीच भंग की भी ज़्यादा बात नहीं, बस उच्च और नीच के ग्रहों पर सूत्र दे रही हूँ। तो अगर ये उच्च का हो गया है तो आप मान लीजिए कि ये व्यक्ति कुछ अच्छा करेगा। वहीं अगर किसी का लग्न लॉर्ड उच्च का हो जाए लग्न में, यानी कि वृश्चिक लग्न की ही कुंडली है, तीसरे घर में उच्च का बैठा हुआ है मंगल, आप कहेंगे बहुत बढ़िया है, ये तो बहुत पराक्रमवान होगा, ऐसा होगा वैसा होगा। लेकिन अगर ये नवांश में नीच का हो गया होगा तो हो सकता है कि आप शुरू में लगे कि ये बड़ा सामर्थ्यवान है, बहुत मतलब प्रोएक्टिवली इनिशिएटिव लेता है, सब कुछ है, लेकिन धीरे-धीरे करके आप देखेंगे कि वो व्यक्ति अपने ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं देगा, एम्बिशन नहीं होगी उसके अंदर। ये परिणाम आप अवश्य देखेंगे। तो उच्च और नीच के ग्रहों को अच्छे से नवांश में चेक करें, पहला सूत्र। दूसरा, अगर आपकी कुंडली में एक से अधिक ग्रह उच्च का है, अगर आपकी कुंडली में एक से अधिक ग्रह उच्च का है तो आपकी कुंडली में कम से कम एक ग्रह नीच का अवश्य होना चाहिए, अन्यथा आपके जीवन में बड़ी कठिनाइयां आती हैं। ये सूत्र है, एक से अधिक उच्च के ग्रह अगर हैं और नीच का कोई भी ग्रह नहीं है तो फिर आपके जीवन में कठिनाइयां अवश्य आएंगी, क्योंकि उच्च के ग्रह आपके अंदर ओवर कॉन्फिडेंस देते हैं, उच्च के ग्रह आपके अंदर अहंकार देते हैं, उच्च के ग्रह आपको संपूर्ण फील करवाते हैं कि भाई आप तो मतलब सब कुछ है आपके पास, तो आपके पास बेटरमेंट की गुंजाइश कम हो जाती है। अगर एक आधा ग्रह नीच का हो जाए तो फिर आपकी चार्ट थोड़ी बैलेंस हो जाती है, तो आप अपनी कमियों पर काम करना भी सीखते हैं। तो अगर एक से अधिक उच्च का ग्रह हो तो एक आधा नीच का ग्रह अवश्य होना चाहिए। अगर आपकी कुंडली में कोई भी ग्रह नीच का है और अगर वो जहां पर नीच का हो रहा है वहीं पर किसी ऐसे ग्रह के साथ बैठा है जो उसको उच्च का बना देता है, जैसे कि अभी मैंने वृश्चिक राशि का उदाहरण लिया था कि भाई मंगल जो है वो नवें घर में बैठे हों, अब अगर इनके साथ चंद्रमा भी बैठ जाए, ठीक है, मंगल बैठे हों, मंगल कहाँ नीच के होते हैं? कर्क राशि में, तो भाई वहां पर कर्क राशि का स्वामी भी बैठ जाए तो फिर ये जो नीच का ग्रह है वो शक्ति पा लेता है। यानी जहां वो नीच का हो रहा है उसका स्वामी अगर उसके साथ बैठ जाए तो ये नीच का ग्रह नीच जैसे परिणाम नहीं देता, या धीरे-धीरे करके उसमें सुधार होने लगते हैं। वहीं पर अगर कोई उच्च का ग्रह जैसे सूर्य मेष राशि में उच्च के होते हैं और वहीं पर शनि भी बैठ जाए जो कि नीच का होता है, तो इसमें क्या होगा? शनि के प्रभाव में तो वृद्धि होगी, लेकिन सूर्य के प्रभाव में कमी आएगी। ये ध्यान रखिएगा। हम नीच भंग तो देख लेते हैं, लेकिन उच्च भंग क्या होता है? अगर कोई ग्रह उच्च का है, उसके साथ वो ग्रह बैठ जाए जो नीच का होता है वहां पर, तो नीच का ग्रह तो अच्छा हो जाता है, लेकिन उच्च के ग्रह में कमी आ जाती है। और उदाहरण मैंने आपको सूर्य और शनि का दिया। सूर्य मेष राशि में उच्च के होते हैं, शनि मेष राशि में नीच के होते हैं। कौन सा ग्रह फायदे में रहा? शनि। तो अब आपकी कुंडली में जो शनि का प्रभाव क्षेत्र होगा उसमें तो वृद्धि होगी, लेकिन जो सूर्य का प्रभाव क्षेत्र होगा उसमें कमी होगी। यह बिल्कुल ध्यान से समझ लीजिए। शनि को तो ताकत मिल गई उच्च के ग्रह की, लेकिन उच्च के ग्रह के क्या हुआ? कमी हो गई, क्योंकि उसके साथ तो वो ग्रह बैठा है जो नीच का होता है। तो प्रभाव में, फायदे में कौन रहा? शनि। यानी कि अगर एक उच्च का ग्रह बैठा हो, उसके साथ वो ग्रह बैठा हो जो नीच का होता है वहां पर, तो जो नीच का ग्रह है उसको फायदा मिल जाता है, उच्च का ग्रह कम प्रभावशाली हो जाता है। उच्च के ग्रहों के लिए अगर कोई ग्रह उच्च का नहीं नीच का अगर है, कहते हैं कि नीच के ग्रह की लग्न पर दृष्टि राजयोग बनाती है। मैं नहीं कहती, महर्षि पाराशर कहते। नीच के ग्रह की लग्न पर दृष्टि राजयोग बनाती है, ऐसा कैसे होता है? और अगर पाराशर जी ने ये कहा है तो गहरा मतलब होगा। क्यों? क्योंकि अगर कोई ग्रह नीच का है, वृश्चिक लग्न का ही उदाहरण लो जिससे कि आपकी दिमाग में एक कुंडली बैठ जाए, ठीक है। अब अगर हम ये कहें कि भाई यहां पर कोई ग्रह जो नीच का हो उसकी दृष्टि पड़ जाए लग्न पर, अब यहां पर जो नीच के होंगे ग्रह, खैर उनकी दृष्टि नहीं पड़ पाएगी, तो एक और उदाहरण देना पड़ेगा। यहां पर इसको उलट देते हैं और हम वृषभ लग्न का उदाहरण लेते हैं, यानी कि जिसकी किसी की वृषभ लग्न है, सातवें घर में चंद्रमा बैठा हुआ है, नीच का हो गया ना। चंद्रमा कहाँ नीच का होता है? वृश्चिक राशि में। तो अगर वृषभ लग्न है, नंबर दो की लग्न है, तो नंबर आठ, वृश्चिक हो गई तो वृश्चिक लग्न में चंद्रमा नीच, वृश्चिक राशि में चंद्रमा नीच के हो जाते हैं। अब नीच का चंद्रमा लग्न को देख रहा है। अब महर्षि पाराशर कहते हैं ये राजयोग है। कैसे? क्योंकि जहाँ पर चंद्रमा देख रहा है वो उसका उच्च स्थान है। वृषभ में ही तो उच्च के होते हैं चंद्रमा, तो यानी कि ये व्यक्ति सदैव अपने को ऊँचा बनाने के लिए प्रयास करेगा निरंतर, क्योंकि उसकी दृष्टि कहाँ पर है? अपने उच्च स्थान पर है। वो वैसा बनना चाहता है कि मैं उच्चता पालूं, क्योंकि वो सीधे सामने तो उसके एक महल बना हुआ है जहाँ वो आराम से रह सकता है, जहाँ वो उच्च का होता है। तो उसकी जो एस्पिरेशंस हैं, उसकी जो आत्म, आत्मा की जो इच्छा है, वो क्या हो जाती है? बड़े बनने की, कुछ बड़ा करने की। इसलिए नीच के ग्रह की लग्न पर दृष्टि अच्छी है, राजयोग है। वहीं पर अगर उच्च का ग्रह लग्न को देखेगा, फिर से वृश्चिक लग्न पर आ जाइए, वृश्चिक लग्न में वहीं चंद्रमा बैठा दो, वो सातवें घर में उच्च का है। अब उसकी दृष्टि लग्न पर पड़ रही है, जहाँ उसका नीच का पॉइंट है, वृश्चिक लग्न बन गई ना, तो चंद्रमा वहाँ पर देख के क्या कर रहे हैं। ये ऐसा व्यक्ति बार बार विचलित होगा, मैं कौन हूँ, क्या हूँ, मुझे क्या करना है, ये समझ ही नहीं आएगा। और वो एक मतलब जिसको कहते हैं ना, कई बार ऐसे लोगों को आप देखेंगे कि ये काफी परेशान रहते हैं अपनी पहचान के लिए, क्योंकि उनको अप, उनका वो भाव नीच का है जहाँ पर ग्रह देख रहा है। इसीलिए लग्न की बात हुई है कि लग्न को अगर नीच का ग्रह देखे तो राजयोग है, ये और किसी भाव पर महर्षि पाराशर ने नहीं कहा है। तो इसलिए मैं आपको समझा रही हूँ कि क्यों राजयोग है और क्यों नहीं है। तो उच्च का ग्रह अपने नीच भाव को देख रहा है, तो ऐसे लोग काफी कई बार मतलब डिटैच्ड होते हैं, अपने बारे में कोई बड़ी एम्बिशन नहीं रखते हैं। तो इस तरह से उच्च के ग्रह सदैव अच्छा फल दें जरूरी नहीं है, नीच के ग्रह भी बहुत बढ़िया फल दे सकते हैं। दूसरा, तीसरा, चौथा जो भी पॉइंट हो, सूत्र हो कि आपके तीन छः ग्यारह, थ्री सिक्स इलेवन में तो उच्च के ग्रह बिल्कुल भी अच्छे नहीं हैं।
तीन छह ग्यारह में उच्च के ग्रह अच्छे नहीं हैं। मैंने ऐसी हजारों पत्रिकाएँ देखी हैं, चाहे वो अमिताभ बच्चन हो, चाहे वो और बहुत मेरे क्लाइंट्स हों, कि अगर छठे घर में उच्च का ग्रह था या तो रोग या फिर ऋण आपको बड़े लेवल का देखना पड़ा। अमिताभ बच्चन जी की चार्ट में ही है, छठे घर में उच्च के बृहस्पति हैं। देखिए उनकी दृष्टि पांचवी करियर पर जा रही है, तो वो तो बहुत अच्छा कर दिया उन्होंने। उच्च का बृहस्पति दसवें घर को देख रहा है, लेकिन उनका रोग बढ़ा दिया, ऋण भी बढ़ाया था, बड़े भयंकर इकोनॉमिक मतलब इकोनॉमिकल क्राइसिस से गुजर गए थे वो, बहुत कर्जे में आ गए थे। छठे घर, तीसरे घर, ग्यारहवें घर में उच्च के ग्रह हों तो प्रसन्न ना हो, ये परेशानी लेकर आ सकते हैं। केंद्र और त्रिकोण में उच्च के ग्रह बहुत अच्छे हैं। तीन छह ग्यारह में नीच के ग्रह अच्छे हैं, क्योंकि खराब स्थानों को कम करेंगे तो अच्छा हो गया। उच्च का ग्रह क्या करता है? चीज को बढ़ाता है, नीच का ग्रह कम करता है। खराबी बढ़े तो अच्छी बात है क्या? नहीं ना। तो तीन छह ग्यारह में उच्च के ग्रह नो नो, नीच के ग्रह यस वेलकम. केंद्र और त्रिकोण में उच्च के ग्रह वेलकम, नीच के ग्रह अच्छे नहीं। ठीक है, तो इस तरह से भी आप केवल ये नहीं देखेंगे कि मेरे यहां उच्च के हैं नीच के हैं, कहां बैठे हैं ये बहुत जरूरी है। आपकी कुंडली के तीन छह ग्यारह के मालिक भी अगर नीच के हैं तो एक राजयोग है। थ्री सिक्स इलेवन आपकी कुंडली के तीन छह ग्यारह के मालिक नीच के हों तो ये भी एक इनडायरेक्ट राजयोग है। इसी तरह केंद्र और त्रिकोण के मालिक उच्च के हों तो भी राजयोग है। ठीक है, नीच के ग्रहों के पास चीज को श्रिंक करना या थोड़ा कम करना, कम पावरफुल बनाना है, तो ये जितने खराब स्थान हैं उनके मालिक और खराब स्थानों में नीच के ग्रह अच्छे होते हैं। उच्च के ग्रह जो हैं वो आपके अंदर, जो मैंने पहले भी कहा, पहले सबसे पहले कहा था कि आपके अंदर एक सेल्फ, मतलब जिसको कहते हैं ना, आप अपने आप में पूर्णतः संतुष्ट से रहते हैं, या बहुत होते हैं तो बहुत ईगोइस्ट होते हैं, मतलब जो मैंने अचीव कर लिया बहुत कर लिया, मेरे पास बहुत है। और ये आदत कभी-कभी आपके लिए फिर अच्छी साबित नहीं होती।
एरोगेंस आ जाती है। इसलिए मैंने ये बात आपको एक सूत्र दिया कि अगर एक दो ग्रह उच्च के हों तो एक नीच का आ जाए तो पत्रिका बैलेंस हो जाती है। उच्च के ग्रह जो है वो अभिमान भी देते हैं। मतलब जैसे अगर किसी का दूसरे घर का मालिक उच्च का है तो वो व्यक्ति जरूर बताएगा मेरा परिवार ऐसा, मैं बहुत अच्छे परिवार में मैंने जन्म लिया है, मेरा परिवार बहुत ज्ञानी है, बहुत पैसे वाला है, कुछ भी, मतलब उसकी कुछ अच्छाइयाँ ज़रूर बताएगा वो। लग्न लॉर्ड उच्च का है तो वो खुद को सबसे बड़ा मानेगा। यानी एक अपने को औरों से बेहतर मानने की आदत आ जाती है, क्योंकि वो ग्रह अपनी परम उच्च अवस्था पर है, अच्छा बैठा हुआ है। तो इसलिए उच्च के ग्रहों को सावधानी से देखिए, वो नवांश में नीच के ना हुए हों, तीन छः ग्यारह में ना बैठे हों। और एक सूत्र जो सबसे बड़ा, अगर कोई ग्रह जो कि अच्छा है, माना लग्न लॉर्ड उच्च का है, या तो वो हर ग्रह एक सर्टेन डिग्री पर उच्च का होता है, है ना। जैसे बृहस्पति हैं वो पांच डिग्री पर उच्च के होते हैं, कर्क राशि में पांच डिग्री पर उच्च के होते हैं। अब अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति कर्क राशि में ही हो और पांच डिग्री पर हो, या दूसरा व्यक्ति है उसका भी कर्क राशि में बृहस्पति है लेकिन वो उनतीस डिग्री पर है, किसको उच्चता के फल अधिक मिलेंगे? जिसका पांच डिग्री पर है या पांच डिग्री से क्लोज है, तीन डिग्री पर है, चार पर है, सात पर है, छह पर है, है ना। यानी तीन डिग्री इधर, तीन डिग्री इधर, तो वो बहुत बढ़िया हो गया। अब अपनी उच्च की अवस्था से जब वो ग्रह बीस डिग्री दूर चला गया तो एक जैसे फल नहीं मिलेंगे। इसीलिए आप देखेंगे कुछ उच्च के बृहस्पति वाले बहुत अच्छे हैं और कुछ कह रहे हमें कुछ भी नहीं मिला। ये मैंने उदाहरण दिया है बृहस्पति का, सिर्फ आपको डिग्री समझाने के लिए, तो ये भी देख लें। इसी तरह नीच के ग्रह का भी है कि नीच के ग्रह भी माना बृहस्पति जो है कर्क राशि में तो पांच डिग्री पर उच्च के होते हैं और मकर में पांच के ही सबसे नीच अवस्था में चले जाते हैं। तो अगर आपके बृहस्पति मकर राशि में बैठे हो, यानी नीच के बृहस्पति हैं और उनकी 25 डिग्री है, तो यानी उनकी भी नीचता में कमी आ गई क्योंकि वो अपनी नीच अवस्था से बहुत दूर चले गए। पर अगर पांच डिग्री पर ही होंगे मकर पर तो पूरे नीच के हैं, यानी कष्ट या कमजोरी ज्यादा हो गई। तो थोड़ा डिग्री को भी आप चेक करें।
और एक सूत्र जो हमेशा मैं कहती हूं कि भाई लग्न की डिग्री पर जो ग्रह होगा वो सबसे प्रभावशाली होगा। तो ये उच्च नीच का तो देख ही लिया आपने कि भाई डिग्री चेक कर ली, उच्च का ग्रह अपनी उच्च की डिग्री के क्लोज है तो बहुत अच्छा, उच्च की डिग्री से दूर चला गया तो फिर थोड़ा कम अच्छा या प्रभाव कम हो गया। नीच का ग्रह अपनी नीच की डिग्री पर बहुत खराब, उससे दूर चला गया कम खराब। पर अगर ये उच्च या नीच के ग्रह लग्न की डिग्री पर हों, आपकी लग्न माना कि 15 डिग्री पर, अब बृहस्पति उच्च के भी हैं और 15 डिग्री पर भी हैं, तो मैं कहूंगी ये सबसे प्रभावशाली बृहस्पति हैं। लग्न की डिग्री पर बैठे ग्रह सर्वोत्तम या सबसे ज्यादा प्रभाव देने में सक्षम होते हैं। तो ये कुछ सूत्र जो अभी मेरे दिमाग में थे, सैकड़ों होंगे और मैं वीडियो बहुत लंबा भी नहीं करना चाहती हूं, तो ये कुछ सूत्र लगाकर देखिए उच्च और नीच के ग्रहों पर और फिर इनके प्रभाव को देखिए तो आपके लिए अच्छा होगा। ठीक है, तो ये मेरी छोटी सी एक क्लैरिफिकेशन कह लीजिए या एनालिसिस कह लीजिए उच्च और नीच के ग्रहों पर। आप लोग अपनी अपनी पत्रिकाओं में लगाकर देखें, आपको अच्छे से ये ग्रह समझ में आने लगेंगे। हाँ, अच्छा, इसमें एक और बात आती है कि अगर वक्री हो जाएं तब क्या? हाँ हाँ, ये तो मैं भूल ही गई। एक और सूत्र, अगर उच्च का ग्रह वक्री हो जाए तो फिर वो अच्छा नहीं। ज्यादातर बार मैंने देखा है कि उच्च के ग्रह का वक्री होना उसके प्रभाव में कमी करता है, और अगर नीच का ग्रह वक्री है तो फिर वो उसकी नीचता को कम करता है। और अगर 3, 6, 11 में नीच के ग्रह हों और वो वक्री हों तो फिर तो ये इक्वल टू राजयोग होता है। ये के एन राव साहब कहते हैं, फलदीपिका कहती है। 3, 6, 11 में नीच के ग्रह वक्री हो जाएं तो ये इक्वल टू राजयोग होता है। उच्च के ग्रह अगर वक्री होते हैं तो फिर ये थोड़े उनके प्रभाव में कमी, कमजोरी लाते हैं। यानी कि अगर उच्च का ग्रह वक्री है तो अच्छे प्रभाव मिलेंगे आपको, ज़रूर मिलेंगे, लेकिन उसी की दशा में कभी कोई एकदम आपको लगेगा ऑल ऑफ अ सडन एक फॉल आ गया, तो इस तरह के प्रभाव उच्च और नीच के वक्री ग्रह देते हैं। ठीक है, अब आप कहेंगे एक और बता देती हूं कि उच्च का ग्रह अगर अस्त है तो क्या होगा? इसके लिए मेरा एक अस्त ग्रहों का वीडियो देखिए। अगर आपकी कुंडली में उच्च का ग्रह अस्त हो रहा है, अच्छा तो नहीं है, लेकिन आपको देखना है कि सूर्य से अस्त होते हैं ना ग्रह, तो अगर सूर्य किसी अच्छे स्थान का मालिक है आपकी कुंडली में, दसवें घर का, लग्न का, पांचवें घर का, नवें घर का, तो फिर ठीक है, क्योंकि सूर्य फिर उसके प्रभाव को बैलेंस कर देगा। लेकिन अगर सूर्य खराब स्थानों का मालिक है तो फिर उच्च का अस्त ग्रह प्रभावहीन हो जाएगा या अच्छे प्रभाव नहीं दे पाएगा। पर अस्त के ग्रहों पर एक वीडियो है जिसमें मैंने अस्त के ग्रहों पर पूरी थ्योरी आपको समझाई है, उसको देखिए तो ये डाउट भी आपका क्लियर हो जाएगा। चलिए अब समाप्त करती हूँ अपना वीडियो। अगर आपको अच्छा लगता है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को। बेल आइकन प्रेस कर दीजिए तो नए वीडियोस का पता चल जाता है आपको। थैंक यू, धन्यवाद।